हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो आज का टॉपिक है हमारा Docker networking, और इसमें हम लोग देखेंगे जो docker होता है उसको हम कैसे आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। मतलब docker को तो क्या ही करेंगे कम्युनिकेट, हम लोग कंटेनर को करेंगे कम्युनिकेट, ठीक है। तो उसके लिए हमें पढ़ना होगा Docker networking. तो बेसिकली docker जो networking होती है वो 3-4 टाइप की होती है, है ना। एक होता है Bridge network जो कि सबसे कॉमन है और उसी को हम लोग आज समझेंगे यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि क्या होता है ना, प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में मोस्टली आपको Bridge network ही काम आता है, ठीक है। बाकी इंटरव्यू के टाइम पे हम लोग बाकी सारे नेटवर्क भी प्रिपेयर कर लेंगे, बट हमें यहाँ आज देखेंगे हम Bridge network, ठीक है। तो पहला होता है Bridge network, then होता है होस्ट, और एक और होता है और ओवरले नेटवर्क, और I guess एक और होता है कस्टम नेटवर्क, वो हम लोग खुद से क्रिएट कर सकते हैं बेसिकली, ठीक है। तो हम एक कस्टम नेटवर्क का भी सीन देख लेंगे आज डेमो में, ठीक है। बाकी हम लोग मेनली फोकस किस पे करने वाले हैं, Bridge network पर, राइट। सबसे पहले मैं चेक कर लेता हूँ कि हमारे सिस्टम पे कोई नेटवर्क है कि नहीं है। तो मैं डालूंगा कमांड Docker network ls और करूंगा एंटर, एंड आपको दिखेगा यहाँ पे बाय डिफॉल्ट हमारे पास 3 नेटवर्क बनकर आ जाते हैं। जो हमारा डिफॉल्ट, अगर हम कोई कंटेनर क्रिएट रन करेंगे तो वो हमारा Bridge network पे काम करता है, ठीक है। और ये एक होस्ट और एक नन, ये दो अपने आप बनाते हैं। एक नन नेटवर्क भी होता है, मतलब जो है नन नेटवर्क टाइप भी एक है, ठीक है। जी क्या करता है बेसिकली डिसेबल कर देता है networking को, राइट। तो बाय डिफॉल्ट किस पे काम होता है, Bridge network पर, ठीक है। और 2-3 टाइप्स के होते हैं, होस्ट, ओवरले और कस्टम भी I guess एक होता है, ठीक है। सो अब बात करते हैं ये क्या है। ये है नेटवर्क आईडी, ये इस नेटवर्क का नेम जो कि Bridge network है, इसे आप टाइप भी कह सकते हो बेसिकली, ठीक है। और ये ड्राइवर है, ये हो गया बेसिकली टाइप, आप यहाँ टाइप समझ लो, ठीक है। ड्राइवर क्या हो गया, Bridge, ठीक है। <clears throat> अब मैं क्या करूंगा, मैं कंटेनर अंदर रन कर लेता हूँ। पहले हम चेक कर लें कि कोई कंटेनर है कि नहीं हमारे पास। मैं docker container ls किया तो नहीं है मेरे पास। मैं यहाँ पे रन कर लूंगा एक कंटेनर, ये हो जाएगा हमारा ITD, और मैं यहाँ पे उबंटू लेके चलूंगा लेटेस्ट वाले के साथ, ठीक है। तो ये पहले लोकली चेक करेगा, लोकली इसको नहीं मिलेगा तो ये पुल कर लेगा docker हब के थ्रू, ठीक है। तो अभी लाइब्रेरी से पुल कर रहा है उबंटू। हम docker को इंस्पेक्ट करने के लिए यहाँ मैं टाइप करता हूँ वापस से एक बार docker container ls, ठीक है। तो ये आ गया मेरा कंटेनर आईडी। अब मुझे इसे करना है इंस्पेक्ट, तो मैं करूँगा docker container इंस्पेक्ट, और मैं इसे कर लूंगा यहाँ से कंट्रोल शिफ्ट सी से कॉपी, कंट्रोल शिफ्ट we से पेस्ट, मैं कर दूंगा एंटर, ठीक है। जैसे मैं करूंगा एंटर, आपको दिखेगा कि यहाँ पे देखो लिख के आ गया इसकी डिटेल में, नेटवर्क कौन सा है, ये Bridge network है, ठीक है। ओके, तो ये वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी तो आप लोग परेशान मत होना, ठीक है। मैं करता हूँ यहाँ पे Docker network ls, तो यहाँ आपको मिलेगा हमारे पास अगेन वही हमारे पास 3 है, ठीक है। तो ये है मेरे पे। अब मैं क्या करने वाला हूँ, देखो अब मैं Bridge network क्रिएट करूंगा एक, मतलब अपना एक कस्टम समझ लो, नेम मेरा कस्टम रहेगा बेसिकली। यहाँ पे जहाँ पे Bridge लिखा है ना, यहाँ पे मैं बनाऊंगा एक टेस्ट नाम से, ठीक है, टेस्ट। अब मैं कैसे बनाऊंगा इसको, देखो docker network create -d, यानी डिटैच मोड पर चला जाएगा ये, ठीक है। और टाइप रहेगा मेरा Bridge और नाम रहेगा टेस्ट, एंड मैं कर दूंगा एंटर एंड से this. जैसे मैंने किया एंटर, यहाँ पे मेरा एक नेटवर्क जो है वो क्रिएट हो गया है। अब मैं क्या करूंगा, इस नेटवर्क को चेक कैसे कर लेंगे हम, docker network ls करूंगा अगर मैं, आपको दिख जाएगा यहाँ पे एक टेस्ट नाम का आ गया है, देखो ये रहा टेस्ट नाम का है और टाइप क्या है इसका, Bridge. तो अब मैं इस टेस्ट नाम के जो नेटवर्क को यूज करके कंटेनर क्रिएट करूंगा, ठीक है। क्या करूंगा, docker container run -itd, ठीक है, --network test। कौन से नेटवर्क का यूज करना है मुझे, टेस्ट नेटवर्क का यूज करना है। और एक इमेज क्रिएट कर लूंगा मैं, मतलब पुल कर लूंगा लेटेस्ट वाली, ठीक है। मैंने किया कुछ नहीं, नॉर्मल मैंने कमांड चलाई docker container रन नेटवर्क और टेस्ट नाम से एक ये कंटेनर मैंने क्रिएट कर लिया, ठीक है। सो एक मैंने ये क्रिएट किया और मैं एक और क्रिएट कर लूंगा सेम नाम से, सब कुछ सेम रहने वाला है, ठीक है। तो मैं दो कर लूंगा, मेरे पास दो कंटेनर आ जाएंगे सेम टेस्ट मोड के। अगर मैं चेक करूँ तो मेरे पास अभी 3 कंटेनर होने चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ चेक करता हूँ docker container ls 1 series, अभी 3 है मेरे पास, एक है 9 सेकंड पहले, 21 सेकंड और एक 2 मिनट पहले जो मैंने सबसे पहले क्रिएट किया था, ठीक है। सो ये 3 है हमारे पास, जिसमें से दो वाले जो है हमारे ये टेस्ट नेटवर्क पे है, एक ये वाला Bridge network पे है, ठीक है। अब इसे कैसे चेक करेंगे हम, देखो एक रैंडम जो है वो क्रिएट कर लेता हूँ, कंटेनर रन -itd, और इसको मैं ले लूंगा नॉर्मली, किसी हमने इसमें किसी नेटवर्क को नहीं ऐड किया है, बाय डिफॉल्ट है, ठीक है। तो अब मैं चेक करता हूँ docker network ls, आप देखोगे यहाँ पर बस 4 है, राइट, 4 है ना, बहुत बढ़िया। अब मैं चेक करने वाला हूँ इनके सबनेट को, किसको, इनके सबनेट्स को मैं चेक करूंगा, राइट। तो मैं एक टेस्ट वाले को चेक करूंगा, ठीक है, एंड एक Bridge वाले को चेक कर लूंगा मैं। अगर मैं डालता हूँ यहाँ पर docker network इंस्पेक्ट, ठीक है, और मैं इसको ले लेता हूँ, ये मैंने किया एंड एंटर। आप देखोगे जब मैंने इसको किया यहाँ से, तो इसका जो CIDR आपको दिखाता हूँ मैं, इसका सबनेट, ठीक है, वो आपको कहाँ मिलेगा, ये हमें मिलेगा यहाँ पे। इसका सबनेट गेटवे देखो क्या है, 172.17.00, ठीक है। किसका है ये, Bridge वाले का है, ठीक है। अब मैं टेस्ट वाले का चेक करूंगा, 17 है, इसको याद रखना आप लोग, है ना, 172.17.00/16, ये इसका सबनेट मास्क है, ठीक है। सो अब हम लोग चेक कैसा करने वाले हैं, हम करने वाले हैं अगले वाले का, यानी अगर मैं यहाँ इंस्पेक्ट कर दूंगा, ठीक है, और मैं लूंगा टेस्ट वाले को, तो हम ऊपर जाएंगे, ठीक है, और मैं टेस्ट वाले का ये उठाता हूँ नेटवर्क आईडी, कंट्रोल शिफ्ट सी से मैं इसे करूँगा कॉपी, ठीक है, और मैं इसे यहाँ पे कर दूंगा पेस्ट, यहाँ मैंने किया पेस्ट, मैं कर दूंगा एंटर, एंड हम इसका देखेंगे सबनेट मास्क कहाँ जा रहा है, वो 17 पे था, इसका 18 होगा, राइट, ठीक है। ये वाला खुला मेरा पहले वाले के लिए, मतलब ये मेरा पहला वाला था, एंड ये मैंने जब डाला सेकंड वाला, तो इसका हमें मिल गया See this 172.18.00 है ना, वो 17.00 था, ये 18 है, मतलब वो हमारा अलग नेटवर्क पे चल रहा है, ये हमारा अलग नेटवर्क पे चल रहा है, ठीक है। अगर मैं इसके अंदर और चीजें बनाऊंगा ना तो वो लास्ट वाली वैल्यू हमारी चेंज होगी, बट जो इस सबनेट के अंदर होंगी उसमें ये दो फिक्स रहेगा। अगर कोई चीज इस सबनेट के अंडर बनेगी तो जैसे गेटवे है, अब ये गेटवे बना है किस सबनेट के अंडर, इस सबनेट के अंदर, तो ये 172.18 सेम रहेगा 0.1, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली वैल्यू खाली चेंज होगी। जब मैं आगे कोई चीज बनाऊंगा ना तो वो हमारी यही वैल्यू चेंज करेगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं चलता हूँ एक नेटवर्क के अंदर, मतलब एक कंटेनर के अंदर। तो मैंने किया docker container ls मैं करूंगा एंड सी this, मेरे पास 4 कंटेनर्स हैं ये, ठीक है। अब मैं करने वाला हूँ docker container exec, यानी एग्जिट कमांड लेंगे अपन और चलेंगे पहले वाले के अंदर, ठीक है। ये मैंने डाला, पेस्ट किया, बैश, ठीक है। तो अब मैं आ गया हूँ पहले वाले के नेटवर्क के अंदर आ गया हूँ, ठीक है। अब मैं अगर इसे पिंग करता हूँ, ठीक है, अगर मुझे कंटेनर की आईपी एक तो पहले चाहिए होगी, राइट। तो मैं एक काम करता हूँ, पहले बाहर आता हूँ, ठीक है, कंट्रोल एल से स्क्रीन करूँगा क्लियर, ठीक है। और मैं यहाँ करने वाला हूँ docker container ls, तो ये मेरा कंटेनर आ गया, ठीक है। मैं करता हूँ docker container, मुझे कनेक्ट किससे करना है, आईपी के थ्रू करूंगा ना मैं, तो आईपी चाहिए होगी मुझे। तो मैं क्या करूंगा docker container, और ये मेरा पहला वाला है, ठीक है, docker container इंस्पेक्ट यहाँ लिखेंगे एंड then container की आईडी ग्रेप आईपी, ठीक है। अब मैं कर दूंगा इसको, तो यहाँ पे मुझे मिल जाएगी इसकी आईपी एड्रेस। क्या आईपी एड्रेस है, this is the IP address, जो कि मेरा पहला वाला है, ठीक है, 172 ये करके है। एंड मैं अब करूंगा वापस से सेकंड वाले के लिए, ठीक है। तो ये मैंने उठाया सेकंड वाला, this is the second one, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे कर दूंगा इसको paste. Just a second guys, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, यहाँ पे मुझे इसको पेस्ट करना है सेकंड वाले को, ठीक है। ये मैंने किया कॉपी, ये किया मैंने पेस्ट, एंड यहाँ मैं कर दूंगा इसको ग्रेप, ठीक है, -i लगा देंगे एंड आईपी। ये मेरा सेकंड वाले का हो गया, ठीक है। अब मैं वैसे ही थर्ड वाले का आईपी ले लेता हूँ, ये थर्ड वाले का आईपी है, ठीक है। और मैं सेम कमांड यूज करूंगा, बस यहाँ पे मुझे कंटेनर की आईडी चेंज कर दूंगा। अब मुझे क्या हो गया, मेरे को 3 कंटेनर्स का वो मिल गया है, आईपी मुझे मिल गया है, ठीक है। तो ये मेरा आईपी 3 वाले का आईपी है, कहाँ गया, this is the 18 वाले का, देखो है ना, 172.18, एंड ये भी 172.18 होगा। क्यों? क्योंकि एक ही नेटवर्क के अंदर है, और ये वाला है 172.17, ठीक है। यहाँ तक ऑल क्लियर, क्लियर, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं फर्स्ट वाले का आपको दिखाता हूं पिंग करके, मतलब पहले हम एंटर लेंगे, ठीक है, और कंटेनर आईडी सेकंड वाले को उठाता हूं मैं, किसको, ये वाली आईपी को, ठीक है। इसको मैं उठाऊंगा, बट कैसे, इस सेकंड कंटेनर के अंदर जाएंगे हम, दिस वाले कंटेनर के अंदर। तो मैं इसे करूंगा कॉपी यहाँ से, एंड इसके अंदर हम इसका शेल ले लेंगे, ठीक है, शेल रिमोट लेंगे। कैसे लेंगे इसका हम, docker container exec -it, ठीक है, ये डाला मैंने और डाला बैश, एंटर किया मैंने, हम आ गए इस कंटेनर के अंदर, राइट। और अंदर आने के बाद मैं यहाँ सिंपली करूंगा पिंग, और यहाँ पे मैं आईपी डालूंगा थर्ड वाले की, जो कि है this is, This is the IP of third container, ठीक है। एंड मैं इसे करूंगा थर्ड कंटेनर को पिंग यहाँ से एंड एंटर। ओके, इसने बोला पिंग कमांड not found, कोई बात नहीं। तो मुझे पहले पिंग कमांड इंस्टॉल करनी होगी। तो पहले मैं अपने कंटेनर को अपडेट कर लेता हूँ, अपने पैकेज को अपडेट कर लेता हूँ, -y डाल के apt get update, ठीक है। तो ये मेरा पहला अपडेट हो रहा है पैकेज, ठीक है। एंड ये करने के बाद मैं इसमें मुझे iputils यानी मतलब पिंग के लिए जो मुझे पैकेज है वो नेटस्टैट के लिए कमांड दोनों इंस्टॉल करने होंगे इसके अंदर। तो हम पहले पिंग इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है। हमने इसमें अपना पैकेज जो है वो इंस्टॉल कर लिया। लगभग इसने टाइम लिया है 1 मिनट 19 सेकंड, ठीक है। तो आप लोगों का भी टाइम लग सकता है, ज़्यादा भी लग सकता है, ये डिपेंड करता है आपकी नेटवर्क स्पीड के ऊपर और आपके रैम वगैरह के ऊपर भी डिपेंड करता है, ठीक है। सो अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं इंस्टॉल करूंगा इस पर apt get install, ठीक है, iputils, ठीक है, और यहाँ रहेगा पिंग और यहाँ रहेगा net -tools -y, ठीक है। अब मैं यहाँ पे पिंग कमांड यूज, पिंग जो पैकेज है वो इंस्टॉल कर रहा हूँ और नेटस्टैट यूज कर रहा हूँ, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे दोनों के दोनों इंस्टॉल कर लिए हैं, आप लोगों का भी दोनों के दोनों इंस्टॉल यहाँ पे कर लेना, आपको करना पड़ेगा, ठीक है। सो अब अगर आप डालोगे if config तो आपको दिखाएगा कि इसकी आईपी क्या है, ये 172.18.0.3, ठीक है। तो ये इंस्टॉल हो गया है, राइट, ठीक है। अब मैं अगर पिंग करता हूँ, ये आईपी से सेकंड एंड सीरीज, ये पिंग कर रहा है, है ना। मैंने क्या किया है, मैंने कंटेनर अपने आईपी को ही मैंने पिंग कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं बाहर आता हूँ, कंट्रोल सी से मैं आ जाऊंगा बाहर, ठीक है। अब मैं आपको दिखाऊं, हमने सेकंड कंटेनर से थर्ड कंटेनर को पिंग किया तो ये इजीली पिंग हो गया, क्योंकि ये सेम नेटवर्क पर है, ठीक है, क्योंकि ये सेम नेटवर्क पर है। तो अगर मैं आपको दिखाऊं वापस से, जो मेरी आईपीज थी वो एक बार वापस से गायब हो गई है। मैं आपको अगर पिंग -c1 लिखता हूँ एंड इसको पिंग करता हूँ तो एक बार पिंग करेगा एंड it's done, ठीक है। एक ही बार पिंग किया, C1 का मतलब होता है काउंट 1, तो इसने एक 1 पैकेट ट्रांसमिट किया, 1 रिसीव्ड, 0% पैकेट लॉस, ठीक है, मतलब फुल्ली तरीके से ये हो चुका है, ठीक है। अब अगर मैं इसको कंटेनर आईपी जो मेरी 1 वाली है अगर मैं उसको करता हूँ, जो कि बहुत मुश्किल होगा, जैसे कि ये कंटेनर मेरा 1 है, ठीक है, ये मेरा सबसे पहला कंटेनर था, राइट। तो ये इसकी आईपी है जो कि 17 वाले पे है, मतलब ये सेकंड सबनेट पे है, 172.17 पे है, ठीक है। अब मैं अगर इसे करता हूँ यहाँ से पिंग, तो आप देखना इसको ये पिंग करने नहीं देगा, ठीक है। हम आ गए लास्ट में एंड मैं यहाँ करता हूँ पिंग एंड मैंने किया एंटर, तो ये नहीं करने देगा। क्यों? क्योंकि वो डिफरेंट नेटवर्क पे है, राइट। आपको समझ में यहाँ तक I guess आया होगा, ठीक है, कि वो डिफरेंट नेटवर्क पे है, उसने उसको पिंग नहीं करने दिया, ठीक है। फिलहाल करेंगे ऐसे एग्जिट, हम आ जाएंगे बाहर, ठीक है। कंट्रोल से कर दूंगा स्क्रीन क्लियर। अब हम बाहर आ गए हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कंटेनर LS किया मैंने और ये मेरे चारों कंटेनर्स हैं, तो मुझे चारों कंटेनर्स को फिलहाल यहाँ पे मैं कर दूंगा इनको किल, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि एक बार रिफ्रेश करके दोबारा से स्टार्ट करना दूसरा टॉपिक, ठीक है, मतलब थोड़ा सा सेकंड फेज इसी का। तो मैंने इसको यहाँ से उठाऊंगा एंड सारे कंटेनर्स का मैं जो यहाँ पे पेस्ट करता जाऊंगा, ठीक है। ये मैंने कंट्रोल सी से कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल शिफ्ट we से पेस्ट कर देंगे, फिर कंट्रोल शिफ्ट सी से कॉपी किया एंड कंट्रोल शिफ्ट we से पेस्ट किया, एंड then चौथा वाला भी कंट्रोल शिफ्ट सी से मैंने कॉपी किया एंड कंट्रोल शिफ्ट we से मैंने पेस्ट किया एंड एंटर, ठीक है। जैसे मैंने किया एंटर, ये मेरे सारे के सारे कंटेनर डिलीट हो गए, लेकिन अभी ये कहाँ पहुंच गए हैं, कंटेनर ls -a में, यानी इनएक्टिव कंटेनर के अंदर पहुंच गए हैं। इनको डिलीट कैसे करते हैं, docker container, इसको हम प्रून कमांड से कर देंगे डिलीट -y and c, ऐसे मैं करूंगा एंटर, ओके, तो -y मुझे यहाँ नहीं करना जैसे, एंड मैंने किया येस, ठीक है, एंड it's all deleted. अब मैं करूंगा ls -a and c this, यहाँ भी कोई नहीं है, ठीक है। तो सारे कंटेनर मेरे हो चुके हैं डिलीट, ठीक है। अगर मैं बात करूं docker network ls, तो मेरे पास नेटवर्क भी ls है यहाँ पे, इसको मैं कर दूंगा डिलीट, कौन से वाले को, टेस्ट वाले को, ठीक है। मैं करूंगा docker network rm test, तो ये भी डिलीट हो गया। अब मैं करूँ docker network ls, आपको जाकर टेस्ट वाला भी गायब हो गया यहाँ से, ठीक है। तो मैं अगेन एक docker network जो है वो क्रिएट करूंगा वापस से, बट इस बार फिर से मैं नाम रखूंगा टेस्ट, क्योंकि थोड़ा सा हैंडी है और मैं वही कमांड्स यूज कर रहा हूँ, ठीक है। So docker network create test, ठीक है। तो मेरा वापस एक नेटवर्क क्रिएट हो गया, हम चेक कर सकते हैं, ls करूंगा एंड सीरीज, अगेन यहाँ पे टेस्ट नेटवर्क क्रिएट हो गया है, ठीक है। तो ये मेरा एक क्रिएट हो गया। अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं करूंगा docker container -itd, ठीक है, --network कौन सा, BRIDGE bridge, ठीक है, और इसको मैं रखूंगा उबंटू लेटेस्ट, ठीक है। इस बार मैं यूज करने वाला हूँ bridge network को, ठीक है, एंड मैं कर दूंगा enter, okay, just let me check, docker container यहाँ पे आ जाएगा रन, ठीक है। तो ये मेरा कंटेनर एक रन कर गया, ठीक है। मैं यहाँ पे रन लगाना भूल गया था, तो मेरा यहाँ पे एक कंटेनर रन कर गया है। इसको हम चेक कर सकते हैं कैसे, कंट्रोल एल से करूंगा स्क्रीन क्लियर, मैं करूंगा docker container ls and ये देखो मेरा कंटेनर है, ठीक है। अब मैं इस कंटेनर का शेल ले लूंगा, मतलब कि रिमोट ले लेंगे इसका अपन। तो मैंने किया docker container exec, ठीक है, -itd या फिर it रखेंगे इसको हम, ठीक है। और ये रहेगा कंटेनर का, ये मैंने किया एंड बैश, ये मैंने इसका रिमोट ले लिया। अब हम आ चुके हैं अंदर, एंड अगेन आपको पता ही है हमने जैसा भी किया था, मुझे पहले इसको अपडेट करना होगा, ठीक है। एंड ये हो गया अपडेट, ठीक है। इस बार मेरा ये 10 सेकंड में हो गया है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है समटाइम्स, ठीक है। सो अब मुझे ये करना है, अब मुझे इसके अंदर पिंग कमांड भी जो है वो वापस इसका पैकेज मुझे इंस्टॉल करना होगा। तो मैं यहाँ डाल दूंगा utils -ping, ठीक है, net -tools space -y, ये कर दूंगा। यहाँ से ये पिंग कमांड भी कर देगा, पैकेज जो है वो पिंग पैकेज भी इंस्टॉल कर देगा, ठीक है। एंड नेट स्टैट भी यूज कर देगा इसके अंदर, मतलब इंस्टॉल कर देगा बेसिकली। कंट्रोल एल से कर देंगे स्क्रीन क्लियर। मैं यहाँ वापस डालूंगा if config and series, यहाँ आपको इसकी आईपी दिख जाएगी, this is the IP, ठीक है।
17.0.2, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं कंट्रोल शिफ्ट टी से एक नया टर्मिनल ओपन कर लूंगा बेसिकली। तो यहाँ मेरा नया टर्मिनल ओपन हो गया, ठीक है। थोड़ा जूम कर लेते हैं, ठीक है, ज़्यादा हो गया, राइट। अब मैं यहाँ करने वाला हूँ docker, चेक कर लेते हैं container ls। तो ये मेरा docker container है जो मुझे दिखा रहा है, ठीक है। मैं करता हूँ docker network ls, ये मेरा नेटवर्क है, ठीक है। इसमें ls test नाम से एक है। मैं यहाँ क्या करने वाला हूँ, docker network connect test, ठीक है। और यहाँ मैं कर दूंगा कंट्रोल सी से मैंने कॉपी किया एंड यहाँ पेस्ट। मैंने किया क्या है अब देखो, यहाँ मैंने बनाया था इसको Bridge network के थ्रू, जो कि इसके साथ जुड़ा था, ठीक है, इस वाले के साथ। अब मैं इस नेटवर्क जो मेरा कंटेनर है इसको मैं ऐड करने वाला हूं या कनेक्ट करने वाला हूं किससे, टेस्ट नेटवर्क से। मतलब ठीक है, एक कॉन्फ़िग किया था मैंने, तो अब मुझे इसकी आईपी यहाँ पे दिख गई थी, ठीक है। एक ईथरनेट 0 नाम से दिखा रहा है, ठीक है, 172 एंड this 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 जो भी था। अब मैं इसे करने वाला हूँ docker network को कनेक्ट कर दूंगा टेस्ट नेटवर्क के साथ, किसको, इस कंटेनर को, है ना, यानी जो हमारा ये कंटेनर है इसी को हम करते हैं कनेक्ट, ठीक है। अब देखना क्या होगा, यहाँ पे मैंने किया एंटर एंड ये किया मैंने एंटर, ठीक है। अब वो हो गया कनेक्ट। अब कैसे पता लगेगा वापस, अब देखो मैं यहाँ पे करता हूँ if config, वापस करूंगा, सेम कमांड डालूंगा एंड इस बार आप देखोगे यहाँ पे ईथरनेट 1 भी हो गया कनेक्ट। पहले देखो क्या था, ईथरनेट 0 और LO, सिर्फ ये दो ही थे। देखा हूं अगर आपको ऊपर, ये मैंने कमांड डाली थी, इस कमांड से ऊपर देखो ईथरनेट 0 और एक LO, ठीक है। अब इसने क्या किया, एक और ईथरनेट कर दिया कनेक्ट, मतलब ये हमारा 172.17.0.2 था, अब देखो 172.19.02 है ना। मतलब इसने अब उसको दूसरे नेटवर्क के साथ कर दिया कनेक्ट। आपने डिफरेंस देखा, दूसरे नेटवर्क के साथ कर दिया है कनेक्ट, ठीक है। सो इसको आपने कनेक्ट किया एंड इसको हम डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं सेमली उस तरीके से, जैसे मैंने कनेक्ट लिखा है एंड मैं यहां लिख दूंगा आगे डिस्कनेक्ट, हो गया डिस्कनेक्ट। अब मैं वापस करूंगा if config, आपको अगेन दिखेगा दो ही आ गए, 0 और LO, है ना, ईथरनेट 0 और LO, 1 वाला गायब हो गया। मतलब जब हम इसे करते हैं किसी नेटवर्क के साथ कनेक्ट तो उसको एक वाया ईथरनेट नेटवर्क वो उससे कर लेता है कनेक्ट, ठीक है। एक ईथरनेट नेटवर्क उसको जो है वो अलॉट कर देता है बेसिकली, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, वापस से हम कर देंगे इसे docker container ls, ठीक है, और मैं यहाँ कर दूंगा docker container किल, किल करूंगा, कंटेनर आईडी मेरी ये रही, पेस्ट किया and enter, docker container ls -a। Okay, जैसे मैंने इसे किल कर दिया तो ये मुझे यहाँ पे कमांड देने दे नहीं रहा है क्योंकि ऑलरेडी मैंने किल कर दिया इसको, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ से आ जाऊंगा बाहर, कंट्रोल एल से कर दूंगा स्क्रीन क्लियर, कंटेनर ls किया तो कुछ नहीं मिला, -a किया तो यहाँ पे हमें ये मिल रहा है, तो मैं इसको कर दूंगा डिलीट, docker container prune, Y, ये भी हो गया डिलीट, ठीक है। हम क्या करेंगे, वापस से मैं Docker network ls कर दूंगा एंड Docker network को भी मैं कर दूंगा rm test, test को मैंने रिमूव कर दिया, राइट। तो ये भी हो गया डिलीटेड। अब हमारी सारी की सारी चीजें जो हैं वो हो चुकी हैं, वापस से एकदम नॉर्मल हो गई, ठीक है। समझ लो हम जीरो पे आ चुका अगेन। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं एक नेटवर्क क्रिएट करूंगा, ठीक है, यूजिंग ओन सबनेट। क्या करूंगा, अपना सबनेट हम यूज करेंगे। कैसे, मैं करता हूं docker network create --subnet, एक सबनेट हम दे देंगे, ठीक है, इक्वल टू मैं देता हूँ 172.10.0.0 सॉरी /16 सबनेट के साथ, ठीक है, और नाम दूंगा मैं इसका mynet123, ये दिया मैंने, एन किया मैंने एंटर, ठीक है। अब मेरा जो नेटवर्क है वो क्रिएट हो गया mynet123 नाम से, और सबनेट से कौन सा अटैच हो गया है, this one जो मैंने यहाँ मेंशन किया, ठीक है। चेक कैसे करेंगे, चेक करने के लिए आप सिंपली करोगे Docker network ls, आपको दिख जाएगा यहाँ पे mynet123 नाम से एक नया नेटवर्क, ठीक है। अब इस नेटवर्क को यूज करके हम एक कंटेनर रन करेंगे, ठीक है। अब कैसे करेंगे कंटेनर को रन, देखो docker container run -itd, ठीक है, --net, आप नेटवर्क की जगह नेट भी लिख सकते हो, ठीक है, mynet123, right, यहां तक हो गया। एंड IP मैं इसको अलॉट कर दूंगा क्योंकि मैंने अपना जो सबनेट रेंज दे रखी है वो यही है ना, 172.10.0, एंड यहाँ मैं इसको चेंज कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ 20 कर दूंगा, ठीक है। ये मेरा होस्ट है 20 वाला, --host name, host name दे दूंगा मैं इसे, क्या दूंगा, my Ubuntu, ठीक है, इसको होस्ट नेम दे रहा हूँ मैं, अपने कंटेनर को दे रहा हूँ, ठीक है। अब हम यहाँ इमेज कौन सी यूज करने वाले हैं, उबंटू लेटेस्ट, एंड मैंने कर दिया क्रिएट कंटेनर, ठीक है। अब आपको मैं करूँ अगर कंटेनर ls तो आपको दिखेगा कि हमारा कंटेनर जो है वो रन हो चुका है। ये मैंने कैन सी दे कि मेरा कंटेनर रन हो चुका है, ठीक है। ये मेरा कंटेनर आईडी है, ये इसका इमेज है, ये कमांड है, एंड 11 सेकंड्स अगो जस्ट ये बना है। कंट्रोल एल से स्क्रीन कर दूंगा क्लियर में। अब मैं क्या करूंगा, कंटेनर ls मैंने किया एंड मुझे इसकी जो इसका मुझे शेल लेना है, ठीक है, मतलब मुझे इसका रिमोट लेना है बेसिकली। तो मैं क्या करूंगा, Docker container exec, ठीक है, एग्जीक्यूट करेंगे अपन, और ये इसका -it डाल के ये दिया मैंने, एंड बैश, सॉरी ये स्लैश दब गया गलती से, बैश, ठीक है। अब हम आ चुके हैं, देखो किसके अंदर आ गए अब हम, कंटेनर के अंदर, जिसका नाम क्या है, माई उबंटू, ठीक है। तो अब मुझे इसकी मैं आपको दिखाता हूं एक बार आईपी और इसका होस्ट, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पे चेक करूँ cat /etc/host, यहाँ पे सारी डिटेल्स रहती हैं, ठीक है। आप देखोगे इसकी आईपी क्या है जो हमने अलॉट की थी वो इसकी आईपी है, और इसका होस्ट नेम क्या है, my Ubuntu local host name, ठीक है। बट हमें इसको अपडेट करना होगा, ठीक है, और हमें इसमें पिंग कमांड भी इंस्टॉल करनी है, ठीक है, मतलब पिंग पैकेज भी इंस्टॉल करना है। तो मैंने किया apt get update -y।
तो इसने यहाँ पे पैकेज जो कर दिया है इंस्टॉल, ठीक है। अब मुझे यहाँ से पिंग पैकेज जो है वो इंस्टॉल करना है, तो कैसे करेंगे, हमें अभी तक हम कर ही रहे थे, है ना, apt get install, ठीक है, iputils, ठीक है, -ping -y, ठीक है। अब मैं यहाँ से पिंग पैकेज जो कर लूंगा इंस्टॉल, बहुत जल्दी हो जाता है ये, ठीक है। तो ये मेरा पिंग हो चुका है, ठीक है। अब मैं अगर पिंग करता हूँ यहाँ से बाय होस्ट नेम, ठीक है, मैंने किया पिंग -c1 यानी काउंट 1, ठीक है, और मैं करता हूँ माई उबंटू, सॉरी स्पेलिंग गड़बड़ हो गई, उबंटू, एंड करूंगा एंटर एंड सीधे से ये हो गया पिंग। मैंने एक पैकेट ट्रांसमिट किया, एक रिसीव हुआ, 0% लॉस, यानी सक्सेस रेट कितना हो गया मेरा 100%, ठीक है। तो मैंने इसको अपने होस्ट नेम से भी कर लिया पिंग। ओके गाइस, तो यही था मेरा आज का जो पूरा सेशन, ठीक है। I guess आपको मोस्टली चीजें समझ में आ गई होंगी और थोड़ी सी खिचड़ी पकी होगी, मुझे ऐसा लगता है, ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूँ, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा अजीब है ये वाला, ठीक है। मैं फिलहाल इसे करूँगा एग्जिट, ठीक है, और मैं थोड़ा सा क्लीन अप टास्क कर लेता हूँ। क्लीन अप टास्क का मतलब जो मैंने चीज़ें क्रिएट की है उनको हटा देते हैं यहाँ से, ताकि नेक्स्ट वीडियो के लिए हमें चीज़ें ईजिली रहे, ठीक है। तो मुझे मिल गया है एक docker container, तो मुझे इसको हटाना होगा। मैं करूँगा docker container किल, राइट, और ये मैंने Ctrl Shift C Ctrl Shift V से मैंने किया पेस्ट, तो ये हो गया किल। अभी चला गया होगा कहाँ पे, -a पे, तो मैं यहाँ कर लूंगा docker container prune, yes, ठीक है, ये भी चला गया। मैं चेक कर लूंगा Docker network ls, okay, तो मेरे पास ये भी है माई नेट नाम से, इसको भी मैं हटा लूंगा, ठीक है, rm my net 123 enter, ठीक है। अब अगर मैं चेक करूंगा तो ये भी मेरे पास नहीं है, राइट। तो गाइस ये था हमारा आज का सेशन जो कि था Docker network के ऊपर हम लोग Bridge network को हमने फोकस किया था। तो मोस्टली आपको जब आप एनवायरनमेंट में हो गए, प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में, तो आपको मोस्टली Bridge network पे काम करना होगा, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो एक बार आप वापस से जाके वीडियो को देखो, ठीक है, बहुत ईजी है, कुछ बहुत डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। बस आपको एक नेटवर्क क्रिएट करना है, Bridge network, और उससे कैसे कनेक्ट करना है, दो तीन तरीके हैं कनेक्ट करने के, that's it. इस वीडियो में यही है कि हमें कैसे कंटेनर्स को आपस में कनेक्ट करना है, क्या क्या तरीके हैं, आईपी से कर सकते हैं हम, होस्ट नेम से कर सकते हैं, ठीक है। सो I guess आपको समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो एक बार आप और वीडियो को देख लो, समझ में आ जाएगा, ठीक है, बहुत ईजी है। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, अपना ध्यान रखना, अपनी फैमिली का ध्यान रखना, सी you next time.